हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम CTET Paper-1 के लिए मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है 2012 के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, दो वर्गों के परिमाप 12 सेंटीमीटर तथा 24 सेंटीमीटर है, बड़े वर्ग का क्षेत्रफल छोटे वर्ग के क्षेत्रफल का कितने गुना है? तो इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोनों वर्ग का हमें परिमाप दे रखा है, ठीक है। तो वर्ग क्या होता है, जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है। तो यहाँ पर दो वर्ग की बात हुई है तो मैंने यहाँ दो वर्ग ड्रॉ कर लिए, ठीक है। तो पहले वर्ग का जो परिमाप है वो हमें दे रखा है 12 सेंटीमीटर। तो परिमाप का फॉर्मूला हमारा होता है 4 गुना भुजा, यानी 4 इंटू साइड होता है। या हमें 12 दे रखा है तो इसकी हम भुजा निकाल सकते हैं। तो इसकी जो भुजा हो गई है वो हो गई है बारह बटे चार, इसको काटा तो 3 सेंटीमीटर। तो इस वर्ग की सारी भुजा जो होंगी या साइड होंगी वो 3 सेंटीमीटर की होंगी। ऐसे ही दूसरा जो स्क्वायर है, वर्ग है, उसका परिमाप 24 दे रखा है, तो इसकी जो भुजा होगी वो होगी चौबीस बटे चार, तो ये हो गया 6 सेंटीमीटर। तो इसका हो गया 6 सेंटीमीटर का, ठीक है। अब हमें क्या बोला गया है, बड़े वर्ग का क्षेत्रफल छोटे वर्ग के क्षेत्रफल का कितने गुना है। तो अब हम क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। तो अगर छोटे वाले का क्षेत्रफल निकालूं तो जो क्षेत्रफल है या जिसे हम एरिया बोलते हैं वो होता है हमारा साइड इंटू साइड, भुजा गुना भुजा। तो 3 सेंटीमीटर को 3 से करा तो 9 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया छोटे वाले का। ऐसी बड़े वाले का अगर क्षेत्रफल निकालें तो 6 गुना 6 ये हो जाएगा 36 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब बड़े वाले का 36 आ रहा है, छोटे वाले का 9 आ रहा है, तो कितने गुना है, छत्तीस बटे नौ करूँगा मैं तो कितना आ रहा है, 4 गुना। तो इसका आंसर हो गया option number, option number B. अगला सवाल देखते हैं। अगला है दो बटे तीन में कितने एक बटे छः हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, इसमें हमें बोला है दो बटे तीन में कितने एक बटे छः हैं, तो हम क्या करेंगे, भाग कर देंगे एक बटे छः से। अब भाग कैसे करते हैं, पहला वाला जो नंबर है वो बिल्कुल सेम रहेगा, फिर गुना का निशान, और ये जो एक बटे छः था वो छः बटे एक हो जाएगा। तो इसको काटेंगे, ये दो हो गया, अब दो दूनी चार, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा सही नहीं है। तो सही नहीं है पूछा है। पहले में बोला है एक और आधा दर्जन। हमें ये पता है कि एक दर्जन में 12 होते हैं और आधे दर्जन में 6 हो गए, तो 6 और 12 18 होते हैं, ये तो हमारा सही हो गया। अब बोला है 1 मिलीमीटर में 0.1 सेंटीमीटर होते हैं, तो हमें ये पता है कि 1 सेंटीमीटर में जो है वो 10 मिलीमीटर होते हैं। तो इसको अगर मैं भाग करूं, एक बटे दस लिखूं तो ये आएगा 0.1 सेंटीमीटर, ये भी सही है हमारा। इसी तरीके 3 लीटर और 30 मिलीलीटर, 1 लीटर में हमारा 1000 एम एल होता है। तो तीन लीटर में हमारे पास कितना हो गया, तीन हज़ार एम एल हो गया, ठीक है। तीन हज़ार और तीस, इसका तो आंसर आना चाहिए तीन हज़ार तीस एम एल, जबकि यहाँ दे रखा है हमारे पास तीन सौ तीस एम एल, तो ये हमारा गलत होगा और इस क्वेश्चन का आंसर होगा यही, क्योंकि इसमें पूछा है कौन सा गलत है। अगला देखते हैं, संख्या सौ के सभी गुणनखंडों का योगफल है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने का एक फॉर्मूला होता है, उसको कैसे करना है ये देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके गुणनखंड निकाल लेंगे। तो सौ के करेंगे, दो से किया पचास, फिर दो से किया पच्चीस, फिर पाँच से किया, पाँच से किया और ये एक हो जाएगा, ठीक है। तो सौ को हम लिख सकते हैं दो की पावर दो गुना पाँच की पावर दो, ठीक है। तो अब इसका जो फॉर्मूला होता है सभी गुणनखंडों का योगफल, गुणनखंडों का जो योगफल है उसका फॉर्मूला होता है ए की power p plus one minus one बटे में a minus one into b की power q plus one minus one बटे में बी माइनस वन। अब ए क्या है, यहाँ पर जो दो है ये हमारा ए हो जाएगा और ये पाँच जो है वो बी हो जाएगा, और पी और क्यू इसकी जो पावर दे रखी है ये हमारा पी है और ये हमारा क्यू हो गया। तो यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं, तो दो की पावर दो जमा एक तीन हो गया, माइनस एक बटे दो माइनस एक गुना पाँच की पावर तीन माइनस एक बटे पाँच माइनस एक, तो ये हो जाएगा हमारा आठ माइनस एक सात, सात बटे एक गुना तीन का क्यूब एक सौ पच्चीस होता है, एक सौ पच्चीस माइनस एक बटे चार, तो ये सात गुना one twenty four by four, काटेंगे तो ये थर्टी वन हो गया, इसको गुना करेंगे तो दो सौ सत्रह इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है गुणनफल 140 गुना 101 में क्या जोड़ा जाए जिससे कि 14,414 प्राप्त हो। तो सबसे पहले अगर मैं इसको गुना करूं 140 को 101 से, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, zero four one into zero zero zero, फिर वन से करेंगे ज़ीरो फोर वन, तो ये आएगा zero four one four one. अब इसमें क्या बोला है, इसमें हम क्या जोड़ें कि हमारे पास आंसर चौदह हज़ार चार सौ चौदह आ जाए। तो इस हम क्या करेंगे, चौदह हज़ार चार सौ चौदह में से माइनस कर देंगे जो इनका गुना करके आंसर आ रहा है, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा चार में ज़ीरो गए चार आ गए, ग्यारह में से चार गए सात, फिर ये तीन में से एक गए दो, और ये ज़ीरो ज़ीरो, तो दो सौ चौहत्तर इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। छठा क्वेश्चन है बारह और सोलह का न्यूनतम सारगुणज, ठीक है, न्यूनतम सारगुणज और दस और बारह, दस पंद्रह का न्यूनतम सारगुणज। यहाँ पर हमें बारह और सोलह का एलसीएम और दस और पंद्रह का एलसीएम को गुणा करके बताना है क्या आएगा। तो ऐसे ही दस पहले बारह और सोलह का निकाल लेते हैं, तो दो से किया छः आठ, फिर दो से किया तीन चार, फिर दो से किया तीन दो, और ये तीन एक और तीन से, तो हमारे पास इसका आ जाएगा दो गुना दो गुना दो और तीन, ठीक है, चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है, ये हो गया। अब दस और पंद्रह का निकाल लेते हैं, ठीक है, तो दस और पंद्रह का निकालते हैं तो दस और पंद्रह, दो से किया पाँच हो गया, पंद्रह का पंद्रह, फिर तीन से किया पाँच, पाँच और पाँच से किया एक, तो इसका जो एलसीएम आएगा two into three into five, छः पंजे तीस हो गया। तो इन दोनों का हमें बोला है कि गुना करके क्या आंसर आएगा, तो अड़तालीस गुना तीस, इसको गुना करेंगे तो ये आएगा तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है, बारह और ये चौदह, तो चौदह सौ चालीस इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला, किसी दिन छः बज के चौदह मिनट ए एम हो रहा है से आठ बजकर दो मिनट पी एम तक घंटों तथा मिनटों की संख्या। तो इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करें, देखिए पहले दे रखा है हमें छः चौदह ए एम, ठीक है, ए एम से हम बारह बजे तक जाएंगे पहले, ठीक है, उसके बाद पी एम चालू हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद हमें जाना है आठ बज के दो मिनट पी एम के, ठीक है। अब छः बारह बजे से पहले हम देखते हैं कितने घंटे हो रहे हैं, तो बारह में से मैं छः चौदह घटा देता हूँ, तो इसको हम घटा देते हैं, तो बारह का यहाँ ग्यारह हो जाएगा और एक घंटे में कितने मिनट होते हैं साठ, तो यहाँ पर साठ जुड़ जाएगा, तो ज़ीरो और साठ साठ होते हैं, साठ में से चौदह घटाए तो हमारे पास कितने आ गए, ये आ गए हमारे पास छः और पाँच में से एक गया चार, फोर्टी सिक्स, और यहाँ ग्यारह में से छः गए पाँच, तो पाँच घंटे छियालीस मिनट हैं। यहाँ से यहाँ तक का जो है पाँच घंटे छियालीस मिनट हो गए। अब हमें जाना है बारह से लेकर आठ बज के दो मिनट पी एम के, तो हम क्या करेंगे पाँच छियालीस में आठ दो जोड़ देंगे, आठ हो गया चार और आठ और पाँच तेरह, तो तेरह घंटे अड़तालीस मिनट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है अगला है इस नंबर को बारह से भाग करने पर शेषफल है, तो इसको हमें भाग करना पड़ेगा, तो इसको भाग कर लेते हैं, बारह एक ज़ीरो एक दो, इसको बारह से करेंगे, बारह एक कम बारह, माइनस किया तो ज़ीरो, अब एक नंबर उतारेंगे, अब एक तो होता नहीं है भाग इससे, तो ऊपर एक ज़ीरो उतारना पड़ेगा और फिर हमें अगला नंबर उतारना पड़ेगा। अब दस भी नहीं होता है, ठीक है, तो एक और ज़ीरो ऊपर हमें उतारना पड़ेगा और अगला नंबर हम यहाँ पर उतार देंगे। अब एक सौ एक से पहले क्या आता है, बारह अट्ठे छियानवे, नाइन्टी सिक्स हो गया, माइनस किया तो ये पाँच बचा और फिर ऊपर से दो उतारा, बारह चौक अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, तो ये हो जाएगा हमारा कितना चार, तो शेषफल कितना होगा इसका चार होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है दो हज़ार चार सौ चौबीस में दो के स्थानीय मानों का योगफल है, दो हज़ार चार सौ चौबीस है। तो अब यहाँ पर दो का जो स्थानीय मान है वो क्या है, इकाई दहाई है, तो दो गुना दस ये तो बीस हो जाएगा। और यहाँ पर दो का क्या है, ये हज़ार है, तो दो गुना हज़ार तो ये हो जाएगा दो हज़ार। तो दो हज़ार और बीस को अगर हम जोड़ेंगे तो दो हज़ार बीस आएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। अगला देखते हैं, किसी आयताकार बक्से की आंतरिक लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई हमें दे रखी है दस सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर। तो छः हज़ार दो सौ चालीस सेंटीमीटर घनों को पैक करने में कितने बक्सों की आवश्यकता होगी। तो हमें कैसे करेंगे इसको, जो हमें बोला गया छः हज़ार दो सौ चालीस सेंटीमीटर घनों को पैक करने की बात हुई है, इसको हम भाग कर देंगे एक बक्से के आयतन से। तो बक्सा हमारा इस तरीके का होता है, ठीक है, जिसमें हमारे पास लंबाई भी होती है, चौड़ाई भी होती है और ऊंचाई भी होती है, एल, बी और एच। तो इसका जो आयतन होता है वो होता है L into B into H होता है। तो दस गुना आठ गुना छः, इसको सॉल्व कर लेते हैं, ज़ीरो से काट गया, छः से काटेंगे छः कम छः, छः चौक चौबीस, आठ से काटा आठ कम आठ, दो बचा आठ तीन चौबीस, तो आंसर आ गया तेरह। अगला है चार और एक तिहाई समकोण में डिग्रियों की संख्या है। तो सबसे पहले हमें बोला है चार और एक तिहाई समकोण। समकोण क्या होता है, जो नब्बे डिग्री का कोण बनाते हैं, ठीक है। तो पहले चार समकोण, तो चार गुना नब्बे करना पड़ेगा, तो चार निम छत्तीस, छः सौ साठ और तीन सौ साठ हो गया, ठीक है। और एक तिहाई समकोण, एक तिहाई क्या होगा, समकोण हमारा नब्बे डिग्री होता है, इसका एक तिहाई हो गया एक बटे तीन, इसको काटा तो ये तीस हो गया, तो तीस डिग्री और जुड़ जाएगा। तो अगर मैं इसको जोड़ूं तो ये आएगा तीन सौ नब्बे डिग्री, ऑप्शन नंबर डी। ये थे हमारे पेपर वन के मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि दो हज़ार बारह के एग्जाम में पूछे गए थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.